हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे कक्षा 9वीं गणित की प्रश्नावली 9.1। तो आइए प्रश्न संख्या 1 को पढ़ते हैं। निम्नलिखित आकृतियों में से कौन सी आकृतियां एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच स्थित हैं? ऐसी स्थिति में उभयनिष्ठ आधार और दोनों समांतर रेखाएं लिखिए। बच्चों इस प्रश्नावली के अंदर सिर्फ एक ही प्रश्न दिया हुआ है, हम उसको करते हैं। यहाँ पर हमें छह आकृतियाँ दी हुई हैं। इन आकृतियों में से हमें ये बताना है कि कौन सी आकृति एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच में स्थित है या बनाई गई है, और हमें उन उभयनिष्ठ आधार और उन दोनों समांतर रेखाओं को भी लिखना है। तो बच्चों एक बार आप ये समझ लो कि समांतर रेखाएं क्या होती हैं। समांतर रेखाएं वो होती है जो रेखाएं बढ़ाने पर आपस में ना काटे या एक दूसरे से ना मिले, वो रेखाएं कहलाएंगी समांतर रेखाएं। उनको हम किसी भी दिशा में जितना चाहें बढ़ाएं वो आपस में नहीं मिलेंगी, वो कहलाएंगी समांतर रेखाएं। उनके बीच की दूरी हर बार समान रहेगी। तो पहली आकृति है, यहाँ पर आप देखिए एक हमारे पास चतुर्भुज है ए बी सी डी और इस चतुर्भुज के अंदर एक त्रिभुज है डी पी सी। अब यहाँ पर आप देखिए कि इन दोनों ही आकृतियों का जो आधार है वो एक है, उभयनिष्ठ है, कॉमन है। ये जो आधार है सी डी, ये त्रिभुज भी सी डी आधार के ऊपर बनी हुई है और ये चतुर्भुज भी सी डी आधार के ऊपर ही बना हुआ है। उभयनिष्ठ जो आधार है वो हो जाएगा सी डी। अब हमें दूसरी शर्त और देखनी है कि एक ही समांतर रेखाओं के बीच चतुर्भुज ए बी सी डी, ये भी दो समांतर रेखाओं के बीच में है, ए बी और सी डी की। इनको अगर आप आगे बढ़ा दें इस तरह से तो ये चतुर्भुज ए बी और सी डी दो समांतर रेखाओं के बीच में है और इन्हीं दो समांतर रेखाओं के बीच में है त्रिभुज डी पी सी। तो इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों ही आकृतियां एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच में है। तो ये आकृति दोनों शर्तों को पूरा करती है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे आकृति जो एक है वो एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच में स्थित है। यहाँ पर उभयनिष्ठ आधार हो जाएगा, समांतर रेखाएं हो जाएंगी ए बी समानांतर सी डी, यानी ए बी या सी डी, ए बी और सी डी, या ये लिख सकते हैं हम ए बी समानांतर सी डी। तो इस आकृति के अंदर एक चतुर्भुज हमारे पास है पी क्यू आर एस, दूसरा चतुर्भुज है एम एन आर एस। ये दोनों चतुर्भुज एक ही आधार पर बने हुए हैं। दोनों का आधार क्या है? आर एस। दोनों ही एक ही आधार आर एस पर बने हुए हैं। अब देखते हैं दूसरी शर्त, क्या ये दोनों एक ही समांतर रेखाओं के बीच में हैं? अब ये जो बड़ा वृत्त है पी क्यू आर एस, ये आर एस और पी क्यू के बीच में है। जो चतुर्भुज एम एन आर एस है ये आर एस और एम एन, एम एन और आर एस इन दो समांतर रेखाओं के बीच में है, जबकि बड़ा चतुर्भुज एस आर और पी क्यू के बीच में है। तो इस केस के अंदर यहाँ पर आधार तो उभयनिष्ठ है लेकिन समांतर रेखाएं अलग-अलग हैं। तो ये सेकंड पार्ट हो जाएगा नहीं, ये आकृति एक ही आधार और समांतर रेखाओं के बीच में नहीं है। इस आकृति में हमारे पास पी क्यू आर एस एक चतुर्भुज है और फिर एक त्रिभुज है आर क्यू टी। अब ये दोनों ही आकृतियाँ एक उभयनिष्ठ आधार के ऊपर हैं। हम इस आकृति को थोड़ा सा अगर घुमा लें इस तरह से, तो यहाँ पर इन दोनों का आधार क्या हो जाएगा? आर क्यू। ये दोनों ही आकृतियाँ त्रिभुज और ये चतुर्भुज, दो समांतर रेखाएं पी एस और क्यू आर के बीच में स्थित हैं। तो यहाँ पर ये आकृति हो जाएगी एक ही आधार और समांतर रेखाओं के बीच में। इस आकृति के अंदर हमारे पास एक तो चतुर्भुज है ए बी सी डी, उसके बाद फिर हम ले लेते हैं इस त्रिभुज को पी क्यू आर। ये दोनों ही आकृतियां ए बी सी डी चतुर्भुज और पी क्यू आर त्रिभुज का जो आधार है वो एक नहीं है, दोनों का आधार है वो उभयनिष्ठ नहीं है, क्योंकि इस त्रिभुज का आधार है सिर्फ पी क्यू और इस चतुर्भुज का आधार होगा बी सी। त्रिभुज का आधार है सिर्फ पी क्यू और इस चतुर्भुज का आधार है बी सी, तो आधार है वो उभयनिष्ठ नहीं है, कॉमन नहीं है। यहाँ पर ये इस शर्त को पूरा नहीं करती, तो हमें आगे देखने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ लिख देंगे हम नहीं। अगर हम इसके अलावा दूसरी आकृति को देखें कि ए बी सी डी चतुर्भुज और चतुर्भुज A B P R, A B P R, तो ये भी इस शर्तों को पूरा नहीं करता, क्योंकि चतुर्भुज ए बी सी डी का आधार तो हमारे पास हो जाएगा ए डी इस केस में, और चतुर्भुज ए बी पी आर का आधार होगा ए आर, तो यहाँ पर भी आधार समान नहीं है।
अगली आकृति है 5 नंबर की। इस आकृति में चतुर्भुज ए बी क्यू और डी और दूसरा चतुर्भुज हमारे पास है ए पी सी डी। इन दोनों ही आकृतियों का जो आधार है वो है ए डी। ए डी दोनों के अंदर उभयनिष्ठ है और ये दोनों ही आकृतियाँ समांतर रेखा ए डी और बी क्यू, ए डी और बी क्यू के बीच में है। तो यहाँ पर ये दोनों ही शर्तों को पूरा करती है। यहाँ लिख देंगे हाँ। छठी आकृति के अंदर हम लेते हैं पहले पी क्यू आर एस को, चतुर्भुज पी क्यू आर एस, और लेते हैं हम ए बी सी डी को। तो यहाँ पर देखिए पी क्यू आर एस का जो आधार है वो है आर एस और ए बी सी डी का आधार है सी डी। तो यहाँ पर आधार है वो समान नहीं है। इसी प्रकार हम लेते हैं आकृति पी क्यू आर एस और बी क्यू आर सी को, बी क्यू आर सी को। तो यहाँ पर भी इस चतुर्भुज का जो आधार है वो है सी आर और पी क्यू आर एस का आधार है आर एस, आधार समान नहीं है। हम लेते हैं पी क्यू आर एस और P A D S, P A D S को। इन आकृतियों के अंदर भी पी ए डी एस चतुर्भुज का आधार है डी एस और पी क्यू आर एस का आधार है आर एस, आधार समान नहीं है। तो यहाँ पर भी लिखेंगे नहीं, क्योंकि ये दोनों शर्तों को पूरा नहीं करता। तो इस प्रश्न में हमें उभयनिष्ठ आधार और समांतर रेखाओं को देखना था, पता लगाना था कि आकृतियां हैं वो क्या एक ही आधार और समांतर रेखाओं के बीच में हैं या नहीं है।